बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम chapter नंबर नाइन का स्टार्ट करेंगे जी, एलिमेंट्स ऑफ c language. यानी c language में प्रोग्राम बिल्ड करते वक्त, प्रोग्राम क्रिएट करते वक्त हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की, किन किन कंपोनेंट्स की, किन किन अनासर की, जुज़ की जो है वो ज़रूरत होती है। तो फंडामेंटल जो बेसिक सारी चीज़ें हैं एक सी का प्रोग्राम बनाते वक्त, वो इस chapter के अंदर जो है वो हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। इस chapter का जो पहला सवाल है वो एक लॉन्ग क्वेश्चन है। What is an identifier? Discuss two types of identifiers in C. ये सवाल जो है ये पेपर में बहुत दफ़ा रिपीट हो चुका है, हम इसको मार्क कर लेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और आज इसी सवाल से जो है हम शुरू करेंगे आज का लेक्चर। तो सबसे पहली डेफिनेशन हमारे पास क्या है जिसमें आइडेंटिफायर क्या है। Identifier is the name given to the variable, constant, function or label in the program. तो सी के प्रोग्राम में जब भी हम कोई नाम इस्तेमाल करेंगे किसी वेरिएबल के लिए, किसी कांस्टेंट के लिए या किसी फंक्शन के लिए, तो वो नाम जो है वो आइडेंटिफायर कहलाएगा। कोई भी नाम जो हम अपने प्रोग्राम में इस्तेमाल करेंगे वेरिएबल, फंक्शन या कांस्टेंट के लिए, वो आइडेंटिफायर कहलाएगा। आइडेंटिफायर जो है वो is an important feature of all computer languages. Identifier किसी भी computer लैंग्वेज का बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है जी। और अ गुड आइडेंटिफायर नेम, एक अच्छा आइडेंटिफायर जो उसका जो नेम होता, अच्छा आइडेंटिफायर जो होता है वो डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए लेकिन शॉर्ट होना चाहिए, यानी उसके नाम से उसकी वजाहत भी हो जाए और उसका नाम ज़्यादा लेंथी भी नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि मुझे एक वेरिएबल का नाम रखना है जिसमें मैं आ, पाकिस्तान ईमेल डायरेक्टरी के बारे में कुछ नंबर स्टोर करना चाहता हूँ, तो मैं वेरिएबल का नाम क्या रखूँगा? क्या ये रखूँ पाकिस्तान ईमेल डायरेक्टरी, या मैं उसका नाम रखूँ पीके ईमेल डी I R. ठीक है जी। अगर मैं वेरिएबल का नाम ये रखूँ पीके और आगे ईमेल, ये हो गया जी ईमेल और आगे D I R, D I R directory से। आमतौर पे हम शॉर्ट डायरेक्टरी को शॉर्ट में ही लिखते हैं, is equal to आगे हम कुछ नंबर लिख देते हैं कि हमारे पास नाइनटीन थाउजेंड जो है वो इसके अंदर कुछ ईमेल एड्रेसेस हैं। तो ये जो मैंने लिखा P K, P K for Pakistan, P K email, D I R directory, तो पीके, तो ये नाम जो है ये डिस्क्रिप्टिव भी है और शॉर्ट भी है। बजाय कि मैं क्या नाम रखता पाकिस्तान ईमेल डायरेक्टरी, तो वो नाम लेंथी हो जाता, बेशक वो डिस्क्रिप्टिव होता लेकिन वो लेंथी हो जाता। तो आपने दोनों चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो नाम आपका मीनिंगफुल होना चाहिए, ठीक है जी, कि उसके वेरिएबल के या फंक्शन के नाम से ही उसके काम का पता चल रहा हो, इसको भी आप कह सकते हैं डिस्क्रिप्टिव के मानी में ले सकते हैं। लेकिन बहरहाल कोशिश करें कि शॉर्ट नेम जो है वो यूज़ करें और मीनिंगफुल और डिस्क्रिप्टिव नेम यूज़ करें एज आइडेंटिफायर।
उसके बाद हम बात करते हैं जी आगे कह रहे हैं जी identifier in C language may consist of thirty one characters. अब ये कुछ मेन मेन जो है वो कीवर्ड्स हैं जो आपकी डेफिनेशन के अंदर यूज हो रहे होते हैं, जिनको आपने जो है वो फौरन याद कर लेना है। इनके ऊपर बेशक आप रट्टा लगा लें कि आपकी c language के अंदर जो आइडेंटिफायर यानी कोई नाम आप रखते हैं किसी वेरिएबल का, किसी कांस्टेंट का, किसी फंक्शन का, तो वो आपने थर्टी वन करेक्टर से ज़्यादा नहीं रखना। अगर अगर आइडेंटिफायर का जो नाम है वो थर्टी वन करेक्टर से लॉन्गर हुआ, ज़्यादा लेंथी हुआ, तो first thirty one character will be used. तो सिर्फ पहले थर्टी वन करेक्टर जो है वो कंपाइलर यूज कर लेगा और बाकी को क्या कर देगा, ignored by the C compiler. तो बाकी को जो है वो कंपाइलर आपका इग्नोर कर देगा, यानी वो उनको मानेगा ही नहीं, कोई एरर वगैरह नहीं आएगा, कोई इशू नहीं क्रिएट करेगा, लेकिन वो थर्टी वन करेक्टर किसी भी नाम के जो है वो पहले से एक्सट्रैक्ट कर लेगा और बाकी करेक्टर्स को जो है वो छोड़ देगा। खैर इतना लेंथी नाम जो है वो हमने रखना ही नहीं कि हम एक वेरिएबल का नाम थर्टी वन करेक्टर तक या एक फंक्शन का नाम थर्टी वन करेक्टर्स तक रखें, इतना लेंथी। अभी हमने ऊपर बात यही की है ना कि शॉर्ट होना चाहिए ना जो, लेकिन फिर भी अगर कहीं ज़रूरत पड़े आपको कोई बड़ा लेंथी जो है वो डिस्क्रिप्टिव किस्म का आपने नाम रखना है तो फिर वो थर्टी वन करेक्टर्स से ज़्यादा ना हो। तो आइडेंटिफायर के अंदर ये पहली शर्त हमारे पास आ गई। आगे कुछ रूल्स भी बताएगा वो कि जब भी आपने आइडेंटिफायर कुछ जो है वो मेंशन करना है अपने सी प्रोग्राम में, कोई वेरिएबल का नाम रखना है, फंक्शन का नाम रखना है, या आपने कोई कांस्टेंट नेमिंग करनी है, तो आपने इन रूल्स को भी फॉलो करना है। वो रूल नंबर वन क्या है? First character must be an alphabet or underscore. पहला करेक्टर जो है वो लाजमी तौर पे कोई ना कोई अल्फाबेट होना चाहिए, या फिर आप अंडरस्कोर स्पेशल करेक्टर्स में से अंडरस्कोर आप जो है वो लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने वेरिएबल का नाम रखना है तो मैं लिख सकता हूं A B C is equal to ten, तो ये नाम जो है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि शुरू कहां से हो रहा है, अल्फाबेट से शुरू हो रहा है। ऐसा नहीं मैं कर सकता कि मैं शुरू में कोई डॉलर साइन लगा दूं तो ये गलत हो जाएगा। ठीक हो गया। हाँ, मैं अंडरस्कोर लगा सकता हूं, underscore A B C is equal to ten, तो ये नाम भी ठीक है। यानी शुरू में अंडरस्कोर अगर आप यूज करना चाहें तो कर सकते हैं। बहरहाल ये अंडरस्कोर भी शुरू में जो है वो रिकमेंडेड नहीं है, कब यूज करना चाहिए वो हम आगे इंशाल्लाह जाके बात करेंगे जब कुछ ऐसा टॉपिक आएगा। तो फिल वक्त आपने एक तो रूल ये याद रखना है आइडेंटिफायर जो है वो नेमिंग करते वक्त कि आपने पहला करेक्टर अल्फ़ाबेट रखना है या मैक्सिमम आप अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई स्पेशल किस्म के करेक्टर या कोई और जो है वो डिफरेंट जो करेक्टर्स हैं जिनका कोई प्री डिफाइंड मीनिंग हो सकता है लैंग्वेज के अंदर, तो वो आप यूज़ नहीं कर सकते। दूसरा रूल क्या है आइडेंटिफायर का नाम रखते वक्त? Identifier name must consist of only alphabetic characters डिजिट्स होने चाहिए और अंडरस्कोर होना चाहिए, यानी ये तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन है। कोई भी आपने नाम रखना है फंक्शन या वेरिएबल का या कांस्टेंट नेमिंग करनी है तो नाम के अंदर जो है वो आप मिक्स कर सकते हैं डिजिट्स को, अल्फ़ाबेट्स को या फिर अंडरस्कोर को, लेकिन पहले वाली शर्त जो है वो साथ लाजमी होगी, ठीक है। ये नहीं कि आप जो है वो डिजिट से शुरू कर दें उसको, क्योंकि उसने पहले हमें बता दिया कि पहला करेक्टर अल्फ़ाबेट होना चाहिए। तो ये कहने का मतलब हरगिज़ नहीं है दूसरे पॉइंट रूल के हिसाब से आप कहें जी डिजिट भी तो यूज़ कर सकते हैं, तो आप शुरू डिजिट्स का लें, आप रखें इसका नाम for example nine A B C is equal to ten, अगर वेरिएबल का नाम रख रहे हैं तो भाई ये गलत होगा, ये वेरिएबल का नाम गलत होगा। ये आइडेंटिफायर, ये जो आइडेंटिफायर आपने लिखा है, आइडेंटिफायर का आपने नाम रखा है, ये गलत रखा है आपने नाम, तो ये आपको एरर भी मिलेगा, कंपाइल जो है कंपाइलर जो है इसको आपको जो है वो प्रोग्राम आपका सक्सेसफुली कंपाइल भी नहीं करेगा। तीसरा रूल क्या है? Reserved word can not be use as identifier. ये रिजर्व्ड वर्ड यानी कि कीवर्ड्स, उनको आइडेंटिफायर नेम के तौर पे आप यूज नहीं कर सकते। आपको याद होगा हमने अपने प्रोग्राम में वॉइड का जो है वो जिक्र किया था, मेन फंक्शन से पहले लिखते हैं वॉइड, तो आप वॉइड को जो है वो as a variable name use नहीं कर सकते, ठीक है जी, आ, जो है वो उसको एज ए आइडेंटिफायर नेम आप यूज नहीं कर सकते, ठीक है। आप ऐसे नहीं लिख सकते void is equal to ten, तो ये काम आप नहीं कर सकते, ये गलत होगा, ये भी इनकरेक्ट होगा, रॉन्ग होगा, क्योंकि ये वॉइड जो है एक रिजर्व वर्ड है, यानी इसका ये लैंग्वेज में किसी खास पर्पज के लिए इसको रिजर्व किया गया है, ठीक है जी, तो उससे सिर्फ वही काम लिया जा सकता है, आप उसको एज आइडेंटिफायर नेम जो है वो यूज नहीं करेंगे, ठीक है जी। ये स्पेशली बात हो रही है जब आप कुछ स्टैंडर्ड Identifiers की हम बात करते हैं। तो एनी हो ये तीन रूल जो हैं, ये तीसरा रूल हो गया कि आपने रिजर्व वर्ड्स को जो है वो इस्तेमाल नहीं करना एज ए आइडेंटिफायर नेम। तो ये तीन रूल आपने याद रखने हैं। आइडेंटिफायर का नाम जो है वो अपने प्रोग्राम में, सी प्रोग्राम में लिखते वक्त या रखते वक्त, ठीक हो गया। उसके बाद आ गया हमारे पास टाइप्स ऑफ Identifiers. दो टाइप्स Identifiers की, that is number one is standard identifiers and number two is a user defined identifiers. तो इनकी सिंपल स्टोरी ये है दोनों के, अगर हम आगे reading करने से पहले बात कर लें कि जो नाम लैंग्वेज डेवलपर्स ने जो है वो ऑलरेडी जो है वो मुख्तलिफ फंक्शंस के, मुख्तलिफ जो है वो कॉन्स्टेंट्स के रखे हुए हैं, उनको हम कहेंगे स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर, जिनके कुछ स्पेशल मीनिंग्स हैं आपकी लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। जैसे उसने स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर के अंदर क्या कह रहा है, a type of identifier as identifier that has a special meaning in C C language. तो c language में जिन Identifiers के कुछ स्पेशल मीनिंग्स हैं तो उनको हम स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर कहेंगे। और C can not use standard identifier, C जो है उन स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर को उस वक्त यूज नहीं करेगी अपने असल पर्पज के लिए, जिस पर्पज के लिए उनको बनाया गया था, अगर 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 it is redefine, अगर आपने उनको रीडिफाइन कर दिया अपने प्रोग्राम के अंदर, अगर आपने उनको रीडिफाइन कर दिया अपने programs के अंदर। फॉर एग्जांपल कौन कौन से स्टैंडर्ड Identifiers, एग्जांपल ले लेते हैं। नंबर वन कह रहा है प्रिंट एफ है, जैसे स्कैन एफ है। प्रिंट एफ के साथ तो आप थोड़ा सा वाकिफ हो चुके हैं अपने प्रोग्राम में, हमने देखा था। आउटपुट फंक्शन है, प्री डिफाइंड फंक्शन है, are example of standard identifiers. These are the names, ये वो नाम हैं, किसके नाम है ये? इनपुट आउटपुट फंक्शंस के नाम है ये। ये जो दोनों Identifiers हैं ये दोनों किसके नाम है? इनपुट, ये आउटपुट फंक्शन का नाम है c language में, ये इनपुट फंक्शन का नाम है c language में। तो ये दोनों Identifiers स्टैंडर्ड Identifiers हैं, क्योंकि ये नाम मैंने नहीं रखे, आपने नहीं रखे, ये c language developers ने रखे, ठीक है जी। और ये दोनों नाम जो है, ये दोनों फंक्शन कहाँ डिफाइन है वो हम पहले बात कर चुके हैं। S T D I O dot H जो हेडर फाइल है, लाइब्रेरी फाइल, ये उसके अंदर ऑलरेडी जो है वो ये डिफाइन है। तो ये एग्जाम्पल भी हो गई। अब ये जो बात उसने यहां से लेके की है ना, यहां से लेके सी, यहां से लेके यहां तक, तो ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग बात कर सकती है कि C can not use a standard identifier for its original purpose. तो इसको एग्जाम्पल में जाके देखते हैं, पहले यूजर डिफाइंड की भी बात खत्म कर लेते हैं। तो यूजर डिफाइंड आइडेंटिफायर कौन से होते हैं? A type of identifiers that is defined by programmer. मैंने खुद अपने प्रोग्राम में कुछ कोई नाम रखा है, आ, जो है वो वेरिएबल का नाम रखा है, या मैंने फंक्शन का नाम रखा है, या कोई कांस्टेंट नेमिंग की है, तो जो है वो ये क्या कहलाएंगे? ये यूजर डिफाइंड आइडेंटिफायर कहलाएंगे। क्या करने के लिए? जाहिर बात है टू एक्सेस मेमोरी लोकेशन, यानी एक्सेस मेमोरी लोकेशन से मुराद यही है कि कोई वेरिएबल का नाम मैंने रखा है, क्योंकि वेरिएबल जो है वो हमारे वो मेमोरी के अंदर क्रिएट होते हैं। आगे वेरिएबल की डेफिनेशन आ जाएगी तो वहाँ इंशाल्लाह वो भी क्लियर करेंगे। तो टाइप ऑफ आइडेंटिफायर, ऐसे आइडेंटिफायर जो कि कौन डिफाइन करता है? प्रोग्रामर। क्या करने के लिए? मेमोरी लोकेशन एक्सेस करने के लिए, उसको हम क्या कहते हैं? User defined identifier. User defined identifiers are used to store data and program result. तो इनका काम क्या होता है? यूजर का डाटा को यूजर के डाटा को स्टोर करना, या कोई कंप्यूटेशनल रिजल्ट्स हैं, कोई जमा तफरीक हुआ है तो उसका रिजल्ट जो है वो स्टोर करना, जैसे हमने अपने प्रोग्राम में देखा था। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं। ये यूजर डिफाइंड, जैसे हमने अपने प्रोग्राम में एक वेरिएबल का नाम ए भी रखा था, तो ये देखें ए, आप मार्क्स भी रख सकते हैं, एज भी रख सकते हैं, वेरिएबल का नाम, फंक्शन का नाम। तो ये यूजर डिफाइंड Identifiers हैं। अब अगर हम इस पूरे लॉन्ग क्वेश्चन को, जो कि बड़ा आसान सवाल है, पेपर में भी बहुत दफ़ा है, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको थोड़ा सा अपने एडिटर के अंदर जाके देख लेते हैं। ये हम एडिटर ओपन करते हैं, तो आप देखें इस प्रोग्राम में यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा प्रोग्राम है हमारा सी का। और मैं अगर कहूँ कि यार इसमें स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर कौन से हैं, तो मैं कहूँगा इसमें स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर फॉर एग्जांपल ये हमारे पास ये स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर है, ठीक है जी, ये नाम आपने ये रखा हो गया है। और जो है वो और कौन सा स्टैंडर्ड, ये भी स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर है, ये क्लियर स्क्रीन, ये बिल्ट इन फंक्शन है, प्री डिफाइंड फंक्शन है ये। तो इनके नाम हमने नहीं रखे, ये c language वालों ने इनके नाम रखे, उसके उनके कुछ pre defined meaning pre defined meaning भी उनके हैं। मतलब ये कि अगर मैं यहाँ अगर एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दूं प्रिंट एफ के नाम से ही, देखें ये प्रिंट एफ मैंने क्या लिखा, एक वेरिएबल का नाम, जैसे ए बी सी लिखा, तो मैंने क्या गलती की अभी? गलती तो ऐसा नहीं है, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने एक प्री डिफाइंड यानी कि एक स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर का नाम मैंने यूज कर लिया वेरिएबल के नाम के तौर के ऊपर, यानी मैंने एक यूजर डिफाइंड आइडेंटिफायर बनाया और उसका नाम भी क्या रख दिया, प्रिंट एफ। हालांकि ये ऑलरेडी जो है प्रिंट एफ, प्रिंट एफ जो है वो एक आउटपुट फंक्शन के तौर पे ये नाम यूज हो रहा है। C language के जो डेवलपर्स हैं उन्होंने इसका मीनिंग पहले से तय किया हुआ है, लेकिन मैंने भी यूज कर लिया। तो अब सी वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं अगर आपने स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर को किसी अपने मकसद के लिए रीडिफाइन कर लिया, यानी वैसे मैंने वेरिएबल के नाम के तौर पे यूज कर लिया, तो फिर सी जो है ना वो उसको यूज नहीं करेगी उसके ओरिजिनल पर्पस के लिए। ओरिजिनल पर्पस इसका क्या है, आउटपुट फंक्शन के तौर पे, तो वो इसको आप यूज नहीं करेगी। अगर मैं अब इसको कंपाइल करूंगा तो वो मुझे क्या कहेगा, वो कह रहा है कॉल ऑफ नॉन एरर आ गया ना, call of non function, call of non function क्यों भाई, ये नॉन फंक्शन, ये फंक्शन नहीं है क्या, ये फंक्शन नहीं है, वो अब इसको फंक्शन ही नहीं मान रहा। क्यों फंक्शन इसको नहीं मान रहा? क्योंकि भाई वो कह रहा है कि ये तो एक वेरिएबल है, आपने उसको ऊपर डिफाइन कर दिया एक वेरिएबल के नाम, एक वेरिएबल के तौर पे इस आइडेंटिफायर को। अब जबकि आपने उसको एक वेरिएबल के नाम के तौर पे ऊपर जो है वो डिफाइन कर दिया है, यानी कि एक हिसाब से रीडिफाइन कर दिया, तो अब इसका जो असल मकसद था कि ये आउटपुट फंक्शन के तौर पे यूज हो रहा था, अब सी कह रही है मैं इसको यूज ही नहीं करूंगी। वो आपसे मतलब नाराज होगी, वो कहती मैं इसको यूज नहीं करूंगी, वो कह रही पहले इसको खत्म करो तो मैं इसको प्रिंट एफ को नीचे मानूंगी कि ये आउटपुट फंक्शन है, या फिर आप इस फंक्शन को खत्म कर दो। मैं कहा ठीक है यार इसको खत्म ही कर देते हैं, मैंने तो यूज करना ही करना है, देखो मैं तो इसको यूज करूंगा, और मैं यहां सी की जगह क्या लिख देता हूं, प्रिंट एफ। अब मैं कंपाइल करता हूं, अब देखिए एरर कोई नहीं है, एक बस वार्निंग है। वो वार्निंग ये है कि यार आपने ये जो प्रिंट एफ वेरिएबल यूज किया है, ये वाला ये वेरिएबल आपने इसको कहीं डिस्प्ले नहीं किया, तो जाहिर बात हमने वो नीचे डिस्प्ले करने के लिए हमें क्या यूज करना पड़, पड़ना था, प्रिंट एफ का जो फंक्शन है, तो फिर प्रॉब्लम आनी, फिर वो एरर आ जाना था। तो इसलिए आपने कोशिश करनी है कि जो स्टैंडर्ड Identifiers हैं आपने उनको अपने मकसद के लिए, अपने वेरिएबल के नाम के लिए, अपने फंक्शन के नाम के लिए यूज नहीं करना। अदरवाइज फिर आप इस तरह के जो प्री डिफाइंड फंक्शंस हैं ये वाले, आप उनको यूज नहीं कर पाएंगे अपने प्रोग्राम के अंदर। Sum of A and B is percentage D comma C, तो फिर वो कह रहा है जी आप इनको यूज नहीं कर पाएंगे। बात समझ आ गई इस चीज की कि ये क्यों वो कह रहा है, ये जो उसने बात की थी ना यहाँ किधर गई ये, C can not use a standard identifier. C उस वक्त स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर को जो है वो यूज नहीं करेगी अपने असल मकसद के लिए, इस मकसद के लिए उनको बनाया गया था। कब? अगर आपने उनको रीडिफाइन कर लिया, अगर आपने उनको वेरिएबल के नाम के तौर के ऊपर यूज कर लिया, फंक्शन के नाम के ऊपर तौर के ऊपर यूज़ कर लिया। तो ये बात का मतलब जो है वो ये हुआ। बाकी तो आसान है, चीज़ें मोस्टली आपको क्लियर हो चुकी होंगी। तो ये पहला हमारे पास जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो अल्लाह के फजल से क्लियर हो गया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत दफ़ा पेपर में रिपीट हुआ है। और इसके साथ ही हमारे पास एक नेक्स्ट पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन आ गया, वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। जितने भी आगे शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे मोस्टली जो है वो बार बार रिपीट हो रहे हैं exam के अंदर, पेपर्स के अंदर रिपीट हो रहे हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या आ गया, What do you know about keywords of C language? C language में जो कीवर्ड्स होते हैं उसके बारे में आप क्या जानते हैं, या कीवर्ड्स क्या होते हैं? कोई भी what is keyword भी हो सकता है ये सवाल, या ऐसे भी हो सकता है जैसे लिखा हुआ है। तो कीवर्ड की डेफिनेशन क्या है? कीवर्ड वो वर्ड है आपकी c language में जिसका मतलब और मकसद, मीनिंग एंड पर्पस पहले से तय है। ठीक हो गया। कीवर्ड वो वर्ड है आपके c language में जिसका मतलब और जिसका मकसद पहले से तय है, प्री डिफाइंड है। The meaning and purpose of keyword is defined, और इनको किसने डिफाइन किया है? Developer of the C language, उस लैंग्वेज के डेवलपर ने। और आप ये भी याद रखिएगा, ये जो डेफिनेशन कीवर्ड की आप यहाँ पढ़ रहे हैं, ये कोई c language की सिर्फ डेफिनेशन नहीं है। आप जावा लैंग्वेज पढ़ेंगे, पी एच पी लैंग्वेज पढ़ेंगे तो वहां भी कीवर्ड्स की बात होगी, तो भाई डेफिनेशन यही रहेगी। इसलिए मैं आपको शुरू में कहा था कि हम c language तो पढ़ रहे हैं, लेकिन हम असल में programming के कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो इस लैंग्वेज में हम पढ़ रहे हैं, ये आप अगर जावा कल को स्टार्ट करते हैं या सी प्लस प्लस स्टार्ट करते हैं या और कोई लैंग्वेज स्टार्ट करते हैं तो ये सारे कोई नए कॉन्सेप्ट जो है वहाँ आ जाएंगे। भाई ये सारे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट हैं, ये यही रहेंगे। इसीलिए तो जो है वो इन लैंग्वेजेस को मदर ऑफ ऑल लैंग्वेजेस कहा जाता है कि ये अगर आपने सीख ली तो आप समझे कि आपने फिफ्टी सिक्सटी परसेंट दूसरी लैंग्वेजेस जो है वो ऑलरेडी आप सीख चुके हैं। बस वहाँ जाके आपने उनके एडिशनल फीचर्स के ऊपर जो है वो वर्कआउट करना है, उनका जो उनका जो कोर है उसके ऊपर देखना है कि वो लैंग्वेज किस मकसद के लिए बनाएगी। जैसे जावा में नेटवर्किंग एप्लीकेशन के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है, तो फिर आपने उसके अंदर नेटवर्किंग के कॉन्सेप्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, ना कि उनके अंदर जाके आपने जो है वो कीवर्ड्स और ये वो तो सेम चीज़ें रहेंगी। तो आगे क्या कह रहा है कि it can not be change or redefine by the user. In keyword का जो मकसद है ना तो यूजर इनको रीडिफाइन कर सकता है, जैसे वो स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर को रीडिफाइन कर दिया था हमने, और ना ही आप इनको जो है वो चेंज कर सकते हैं। इनका जो मतलब है वही रहेगा। Keywords can be use for the same purpose, keyword सिर्फ उसी पर्पस के लिए जो है वो यूज किए जा सकते हैं for which it is defined, जिनके लिए उनको डिफाइन किया गया है। कीवर्ड्स को हम रिजर्व्ड वर्ड्स भी कहते हैं। कीवर्ड्स को क्या कहते हैं जी? रिजर्व वर्ड्स, जिनका मकसद पहले से ही c language में लैंग्वेज में तय किया गया है। ठीक है जी। और c language में टोटल कितने कीवर्ड्स इस वक्त मौजूद हैं? थर्टी टू कीवर्ड्स जो हैं वो आपके जो स्टैंडर्ड वर्जन सी का है उसके अंदर जो है वो मौजूद है, और वो बत्तीस कीवर्ड नीचे आपको नज़र आ रहे हैं। इन कीवर्ड्स को हम वक्तन फ़क्तन मुख्तलिफ चैप्टर्स में जो है वो पढ़ते जाएंगे और इंशाल्लाह तकरीबन हमारे कोर्स के एंड तक ये सारे कीवर्ड्स हमारे क्लियर हो चुके होंगे। अभी तो आपने देख लिया कि इंट का कीवर्ड आपकी नज़र से गुजर रहा है। हम वेरिएबल डिक्लेयर करते वक्त ये इंट लिखते हैं, इंट फॉर इंटीजर, ठीक है। आगे इसकी बात आएगी, लेकिन वैसे भी बता रहा हूँ आपको। इसी तरह जो है वो वाइड का कीवर्ड हमने मेन फंक्शन के शुरू में लिखते हैं वाइड, तो वो भी आपने एक हिसाब से जो है वो देख लिया। तो इस तरह ये बाकी कीवर्ड्स भी इंशाल्लाह जो है वक्त के साथ साथ हम देखेंगे, आ, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि इन कीवर्ड्स को हम अपने वेरिएबल के नाम के तौर के ऊपर, अपने फंक्शन के नाम के तौर के ऊपर यूज़ करें। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि हमारे पास जो है वो आ, क्या आ गया इधर, ये हमारा प्रोग्राम है, तो मैं कहूँ कि ये हमने ये कीवर्ड है, int is a keyword, white is a keyword, और आपको कीवर्ड जो है उनकी एक निशानी आपको टर्बो सी में ये भी नजर आ रही होगी कि इनका जो कलर है वो वाइट है। जैसे मैं कीवर्ड का स्पेलिंग गलत करूंगा तो देखें कलर ही उसका चेंज हो गया। इसका मतलब है कि मैंने ये स्पेलिंग ठीक नहीं लिखे, तो जैसे मैं स्पेलिंग ठीक करूंगा तो उसका कलर वाइट हो गया। तो इससे भी आपको थोड़े से एरर जो है वो डीबगिंग में भी आसानी हो जाती है अगर आपने कीवर्ड का स्पेलिंग गलत लिख दिया। तो वाइड देखेंगे किस मकसद के लिए यूज़ होता है। एक तो बात हम कर चुके हैं कि जो फंक्शन कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करते उनके शुरू में वाइड लिखते हैं, लेकिन आगे इंशाल्लाह फिर इसकी डिटेल आएगी। और इस तरह इंट जो है ये इंटीजर्स नंबर के लिए है। अगर आपने कोई वेरिएबल अपने computer में, अपने प्रोग्राम में जो डिफाइन करने हैं इंटीजर टाइप के, तो आप शुरू में क्या लिखेंगे, इंट लिखेंगे। और अगर आपने कोई फ्लोटिंग पॉइंट नंबर जो है वो फ्लोटिंग पॉइंट वेरिएबल आपने डिक्लेयर करने हैं तो आप यहाँ क्या लिखेंगे, फ्लोट लिखेंगे, और वो भी लोअर केस में। कीवर्ड्स के लिए याद रखिए कि जितने भी कीवर्ड्स हैं आपके c language में वो सारे लोअर केस के अंदर आपने लिखने हैं। तो कीवर्ड की निशानी भी आपको, और एक और भी चीज याद, अक्सर स्टूडेंट मिक्स कर देते हैं, भाई ये स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर है, इसका मतलब प्री डिफाइन जरूर है c language के अंदर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस आइडेंटिफायर को अपने मकसद के लिए इसको रीडिफाइन नहीं, इसको रीडिफाइन कर सकते हैं, लेकिन जब आपने इसको रीडिफाइन कर दिया, रीडिफाइन की इजाजत है, तो फिर सी इसको इसके असल मकसद के लिए यूज नहीं करेगी, तो फिर शायद आपके लिए प्रॉब्लम खड़ा हो जाए। इसी तरह ये कीवर्ड्स हैं, लेकिन कीवर्ड्स को तो आप रीडिफाइन भी नहीं कर सकते। ये नहीं कर सकते कि आप जो है वो यहाँ एक वेरिएबल ले लें, उसका नाम आप इंट रख लें, ये गलत हो गया। ठीक है, आप वेरिएबल का नाम इंट नहीं रख सकते, आप फंक्शन का नाम इंट नहीं रख सकते, ऐसे नहीं आप कर सकते, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, तो इसकी इजाजत नहीं है। ये रिजर्व वर्ड्स हैं। रिजर्व का मतलब ये है कि यार इनको एक खास मकसद के लिए रिजर्व किया गया है, बस उसी मकसद के लिए इस्तेमाल होंगे। वापस चलते हैं, और ये हमारा कीवर्ड का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। इनमें से कुछ कीवर्ड जब पेपर में आप लिखें तो बत्तीस कीवर्ड लिखने की जरूरत नहीं है, कुछ दो चार पांच जो है वो आपने एग्जाम्पल में मेंशन कर देने हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास एक और इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, very important short question, variable क्या है और इसका पर्पस। देखिए अब आहिस्ता आहिस्ता चीजें जिनका जिक्र हम अपने पहले chapter के उस practical में जो है वो कर चुके हैं कि वेरिएबल भी होते हैं, फलानी चीज़ भी होती है। तो अब आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके वो सारे राज, सारे आ, सारी थ्योरीज, सारे कॉन्सेप्ट जो है उनकी डेफिनेशन आती जा रही है। इसलिए आपने पैनिक नहीं होना, परेशान नहीं होना। जो जो सुनते जा रहे हैं वो एक वक्त आएगा किसी chapter में आके इंशाल्लाह वो चीज़ें क्लियर होंगी। मैं वक्ती तौर के ऊपर उनको थोड़ा सा सिर्फ डिफाइन कर दिया करूँगा, जैसे उसकी असल जगह आएगी तो ज़ाहिर बात उसके ऊपर हम उसके बाद फिर करेंगे उस वक्त। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। वेरिएबल क्या है? तो a variable is a named memory location. ऐसी मेमोरी लोकेशन जिसको कोई नाम दिया गया हो उसको हम क्या कहते हैं? वेरिएबल कहते हैं। ऐसी मेमोरी लोकेशन या ऐसा मेमोरी सेल जिसको हमने कोई नाम दिया गया हो उसको हम क्या कहेंगे? वेरिएबल कहेंगे। मेमोरी से यहां मुराद क्या है? रैम आपकी। ठीक हो गया। It is used to store program input data. जो भी डाटा प्रोग्राम के दौरान इनपुट किया जाता है, ठीक है जी, वो या और डाटा और जो उसका कुछ कंप्यूटेशनल रिजल्ट्स हैं प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान, वो सारा कहां स्टोर होता है? इन्हीं वेरिएबल में स्टोर होता है। ठीक है, जैसे हमने अपने programs के अंदर जो है वो यहां हमने प्रोग्राम बनाया और हमने क्या किया, ये दो वेरिएबल्स ले, ये तीन वेरिएबल्स हैं बल्कि ए, बी और सी, ये तीन वेरिएबल हमने लिए अपने प्रोग्राम में। एक में क्या स्टोर किया? पांच, दूसरे में बी में क्या स्टोर किया? दस, और सी में इन दोनों का कंप्यूटेशनल रिजल्ट, मतलब कि कोई मैथ का ऑपरेशन परफॉर्म हुआ तो वो जो रिजल्ट आया वो रिजल्ट भी हमने किसी वेरिएबल में स्टोर किया। तो वेरिएबल में सिर्फ ये डाटा स्टोर नहीं होगा जो इनपुट होगा, बल्कि वेरिएबल के अंदर जो कंप्यूटेशनल रिजल्ट होगा जमा तफरीक होने के बाद वो भी वेरिएबल में स्टोर करेंगे और फिर उस वेरिएबल को प्रिंट करेंगे तो हमें हमारा रिजल्ट जो है वो स्क्रीन के ऊपर नजर आ जाएगा। तो the value of variable may change during the execution of program. तो जो वेरिएबल की वैल्यू है प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान कहीं भी उसको चेंज किया जा सकता है या वो चेंज हो सकती है, लेकिन वेरिएबल का नाम आप चेंज नहीं कर सकते प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान। तो ये कुछ रूल्स हैं जो वेरिएबल के ऊपर जो है उनकी वो बात कर रहा है। Variables are created in RAM. ठीक है जी, हम मेमोरी की बात जब भी हम करते हैं, ये मेमोरी है तो मेमोरी का जिक्र जब भी होगा तो रैम की बात होगी। तो आपका प्रोग्राम जो है जब भी हार्ड डिस्क के ऊपर पड़ा हुआ प्रोग्राम आप रन करते हैं तो वो बेसिकली हार्ड डिस्क के ऊपर तो जो है वो रन नहीं होता, वो प्रोग्राम की कुछ सिस्टम फाइल या उसका कुछ पार्ट लोड होता है आपकी मेमोरी के अंदर, रैम के अंदर, और वहां उसको एक खास स्पेस मिलती है उस प्रोग्राम को, जिस स्पेस के अंदर अंदर वो प्रोग्राम जो है वो एग्जीक्यूट होता है और अपने सारे वेरिएबल या अपनी सारी वो जो मेमोरी सेल्स हैं वो उनको ऑक्यूपाई करता है।
रैम एक टेम्परेरी मेमोरी है जी, पार्ट वन में हम पढ़ चुके हैं। That is why the data stored in variable also temporary. बिल्कुल सही है भाई, रैम अगर टेम्परेरी मेमोरी है और वेरिएबल रैम के अंदर क्रिएट होते हैं तो भाई वेरिएबल भी फिर टेम्परेरी होंगे, यानी रैम जो है जैसी उसमें डाटा खत्म होगा तो ऑटोमेटिकली वेरिएबल्स भी खत्म हो जाएंगे। It can only be used and process during execution of a program. तो वेरिएबल की भाई ज़िंदगी उतनी है जितनी एक प्रोग्राम की लाइफ है। तो प्रोग्राम जैसे ही खत्म होगा उस प्रोग्राम से रिलेटेड जितने भी वेरिएबल्स उस रैम के अंदर मौजूद होंगे वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएंगे when programs and. ये आखिरी लाइन में उसने आपको बता दिया। ये थोड़ा सा उसने डायग्राम के जरिए समझाया, आपने भी डायग्राम बना देनी है कि मैं दोबारा नए सिरे से बना देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास जो है वो एक रैम है, ठीक है जी। इस रैम के अंदर हमने जो है वो अपना प्रोग्राम जैसे लोड किया, वही प्रोग्राम जो हमने बनाया हुआ, ये वाला प्रोग्राम। इस प्रोग्राम में कितने वेरिएबल्स हैं? ए बी सी, तीन वेरिएबल, ठीक हो गया। तो क्या हुआ, जैसे ये प्रोग्राम चला तो इस मेमोरी, इस रैम के अंदर ये समझे हमारा, ये हमारा प्रोग्राम है, ये हमारा प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम को एक मेमोरी मिल गई, ठीक है जी। कुछ मेमोरी हमारे प्रोग्राम को मिल गई। इस प्रोग्राम ने हमारे पास जो है वो एक वेरिएबल आ गया, फॉर एग्जांपल ए, और उसमें क्या स्टोर है, I think चलें फॉर एग्जांपल पांच स्टोर है उसके अंदर। एक वेरिएबल क्या बन गया हमारे पास, बी, उसके अंदर क्या स्टोर है, दस स्टोर है हमारे पास, ठीक है जी। ये इक्वल का साइन मैंने यूज कर दिया, इसको ज़रा थोड़ा क्लियर कर लेते हैं, बल्कि मैं ये ये भी ख़त्म कर देता हूँ ताकि थोड़ा आसान हो जाए, ताकि आप जब इसको देखें तो फिर ये ना हो कि आप कहेंगे ये गलत है या ये गलत है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि ये मेमोरी है हमारी, तो हमारे पास एक वेरिएबल कौन सा है, ए, तो वो ए वेरिएबल यहाँ बन जाएगा, ये ए वेरिएबल बन गया और ए वेरिएबल को थोड़ी सी मेमोरी मिल गई। कितनी मेमोरी मिल गई हमें नहीं पता, अभी बाद में बात करते हैं। एक और वेरिएबल बन गया बी, और इस वेरिएबल को भी मेमोरी असाइन हो गई, और एक वेरिएबल बन गया सी, इसको भी मेमोरी असाइन हो गई। ये जो ए बी सी है ये मेमोरी, ठीक है जी, ये वेरिएबल के नाम है। ये जो ए है, ये जो बी है, ये सी है, ये क्या है वेरिएबल के, ये नाम है जी हमारे पास, ठीक है जी, जो नाम अपने अपने प्रोग्राम में रखे हैं, यानी इन मेमोरी लोकेशंस के ये नाम हैं तीनों ए बी सी। वैसे जो आपके मेमोरी लोकेशंस होती हैं उनके एड्रेसेस होते हैं, रैम के अंदर उनके एड्रेसेस होते हैं, और एड्रेसेस हेक्साडेसिमल फॉर्म में होते हैं, जैसे लिखा हो एफ एफ फोर, या लिखा हो एक्स ज़ीरो एफ, या लिखा हो वन, ठीक है जी, और एफ ए, ठीक है जी। तो मेमोरी जो लोकेशंस होती हैं रैम के अंदर, जो मेमोरी सेल्स होते हैं उनके बेसिकली एड्रेसेस होते हैं, और वो एड्रेसेस हेक्साडेसिमल फॉर्म में होते हैं। वो हेक्साडेसिमल में क्यों होते हैं या ये एड्रेसेस क्या होते हैं, ये इस वक्त खैर बात नहीं हो रही, लेकिन आप याद रखिए कि असल में तो इन मेमोरी लोकेशंस के एड्रेसेस होते हैं हेक्साडेसिमल फॉर्म में। वो इसलिए होते हैं कि उनको रीड करना ज़रा आसान होता है। वो अगर आपने नंबर सिस्टम पढ़ा हुआ है तो आपको थोड़ा सा अंदाज़ा होगा, डेसिमल, हेक्साडेसिमल और बाइनरी कन्वर्जन वगैरह आपने देखी होंगी पार्ट वन में या आपने मैट्रिक में जो है वो पढ़ी होंगी। तो हम इन हेक्साडेसिमल एड्रेसेस की बजाय अपनी आसानी के लिए क्या करते हैं, हम ये नाम यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में। इन वेरिएबल को एक्सेस करने के लिए बजाय कि मैं ये एफ एफ फोर यूज़ करूं या एक्स ज़ीरो एफ यूज़ करूं या I F A use one F A use करूं, तो हम ए बी सी आसानी से जो है वो हमारे हमारे लिए आसान है इनको याद रखना। तो हम इन मेमोरी लोकेशंस के नाम यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में बजाय कि हम इनके एड्रेसेस को यूज़ करें। एड्रेसेस भी इनके यूज़ किए जा सकते हैं, उसके लिए आप जो है वो आगे सी प्लस प्लस में पॉइंटर्स पढ़ेंगे तो उसमें मोस्टली आप जो है वो काम वेरिएबल के एड्रेसेस के जब करेंगे तो वहाँ पॉइंटर का आप इस्तेमाल करेंगे, तो सी प्लस प्लस में इंशाल्लाह पॉइंटर्स टेक्निक जो है वो पढ़ेंगे। और यहाँ भी सी के अंदर अगर आपने एड्रेस जो है वो देखना है किसी वेरिएबल का, इस ए वेरिएबल का, बी वेरिएबल का या सी वेरिएबल का, तो आप एड्रेस ऑपरेटर यूज़ करके भी देख सकते हैं। वो भी मैं इंशाल्लाह आपको बता दूंगा अगर हमारे पास आगे टाइम हुआ तो। तो है नहीं हो, ये हो गया जी इनके नाम। और ये जो एड्रेस ऑफ वेरिएबल कह रहा है ये इनको कह रहा है, ये ठीक है जी, ये यहाँ उसने मेंशन तो नहीं किया लेकिन ये नाम है, और ये आपको अमूमी तौर पे हेक्साडेसिमल फॉर्म के अंदर ही आपको कहीं भी जो है वो कहीं आप देखते हैं बुक्स के अंदर तो आपको नजर आएंगे। इस वक्त क्योंकि इन हेक्साडेसिमल एड्रेसेस की बात नहीं हो रही इसलिए उसने भी मेंशन यहाँ कुछ नहीं किया, उसने सिर्फ लिख दिया एड्रेस ऑफ वेरिएबल। हमारा इस वक्त कंसर्न किसके साथ है, नेम ऑफ वेरिएबल, ये ए बी सी। उसने इस केस में वेरिएबल का नाम क्या रखा है, मार्क्स। हमने क्या रखा है, ए बी सी। और ए के अंदर क्या स्टोर है, पांच, बी के अंदर दस, और सी के अंदर जब जमा होंगे तो दोनों क्या हो जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। तो ये इनके अंदर वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है जी। और ये क्या है, ये हमें पता है ये क्या है, ये हमारे पास रैम है, मेमोरी। तो ये डायग्राम हमारी भी कुछ ऐसी बन गई। तो ये है जी हमारे पास जो है वो वेरिएबल की डेफिनेशन। डायग्राम आपने ये बना देनी है। और उसके बाद ये नीचे फिर थोड़ा थोड़ा सा बता रहा है, इसी डायग्राम को जो है वो बता रहा है, डिफाइन कर रहा है नेम ऑफ वेरिएबल, ठीक है जी। तो it refers, ये रेफर करता है उस आइडेंटिफायर को जो प्रेजेंट कर रहा है किसको, मेमोरी लोकेशन को। और एड्रेस ऑफ वेरिएबल, ये जो लिखा हुआ एड्रेस ऑफ वेरिएबल, ये रेफर करता है मेमोरी लोकेशन को।
ठीक है जी। वेरिएबल की जो मेमोरी लोकेशन है, यानी कि ये जो एड्रेस है, ये यहाँ उसने मेंशन नहीं किया, लेकिन ये जो एड्रेस है, और कंटेंट से मुराद उसके अंदर जो वैल्यू स्टोर है उस वेरिएबल के अंदर, ये उससे मुराद ये है, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है कंटेंट ऑफ वेरिएबल, हमारे कंटेंट क्या है, फाइव टेन फिफ्टीन, ये कंटेंट्स हैं इसका। तो ये हो गया वेरिएबल की डेफिनेशन, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आपने जो है वो याद रखना है। और आगे ज़ाहिर बात है जब हम अपने programs में ये बात आगे हम वेरिएबल्स का इस्तेमाल करेंगे बार बार, अभी भी हम कर रहे हैं, तो आपको कई जो चीज़ें अभी थोड़ी सी क्लियर हो गई होंगी कि ये जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं अपने प्रोग्राम में, ये ये जो ए इस्तेमाल किया, बी इस्तेमाल किया, सी, तो ये ए मेमोरी के अंदर एक लोकेशन बनेगी, उसका नाम होगा ए, एक मेमोरी के अंदर लोकेशन बनेगी उसका नाम होगा बी, और एक सी बनेगी, ठीक हो गया। और उनके अंदर ये वैल्यू जो है वो आगे स्टोर हो जाएंगे, ए के अंदर फाइव स्टोर, और फिर इन दोनों का कंप्यूटेशनल रिजल्ट किसके अंदर, सी के अंदर स्टोर हो जाएगा, जिसको हमने प्रिंट करवा लिया। तो ये सारे वेरिएबल मेमोरी के अंदर ही बनते हैं, और मेमोरी आपकी टेम्पोरेरी है, तो प्रोग्राम खत्म होगा तो ये ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएंगे सारे वेरिएबल जो उस प्रोग्राम से रिलेटेड है। तो ये वेरिएबल की कहानी थोड़ी सी हो गई, इंशाल्लाह आगे फिर थोड़ी सी डिटेल आती जाएगी। अभी वेरिएबल के ऊपर जो है वो और बात है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is variable declaration. मैं टाइम जरा चेक कर लूँ जी। वेरिएबल डिक्लेरेशन क्या है जी? Process of specifying the variable name. ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख देता हूं मैं साथ, important variable declaration. The process of, short question है ये, प्रोसेस ऑफ स्पेसिफाइंग, स्पेसिफाई करना, मेंशन करना वेरिएबल का नाम और उसकी data type is called variable declaration. Variable का नाम और उसकी डाटा टाइप अगर आप लिखते हैं तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, variable declaration. A program can have as many variable as needed. एक प्रोग्राम के अंदर जितने मर्जी आप वेरिएबल डिक्लेयर करना चाहें, जितने मर्जी वेरिएबल यूज करना चाहें, आप कर सकते हैं। सी जो है वो स्ट्रांगली टाइप्ड लैंग्वेज है। ये अक्सर शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है, क्यों, क्या मतलब है स्ट्रांगली टाइप्ड लैंग्वेज का? उसका मतलब ये है कि तमाम वेरिएबल लाजमी तौर पे डिक्लेयर किए जाने चाहिए before they are used in the program. इससे पहले कि आप उनको प्रोग्राम के अंदर कहीं यूज करें, उनको लाजमी तौर के ऊपर सबसे पहले डिक्लेयर करें। Variable can be declared anywhere in the program before its use. Variable को आप प्रोग्राम में कहीं भी डिक्लेयर कर सकते हैं, उसके इस्तेमाल से पहले पहले डिक्लेयर कर सकते हैं। तो वेरिएबल डिक्लेरेशन क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कंपाइलर को भाई वेरिएबल के बारे में क्या करती है जी कंपाइलर? अच्छा जी, वेरिएबल डिक्लेरेशन प्रोवाइड इंफॉर्मेशन, तो ये वेरिएबल जो डिक्लेरेशन है ये इंफॉर्मेशन किसको प्रोवाइड कर रही है? हमारे कंपाइलर को वेरिएबल के बारे में। लेकिन वो क्या है वो आगे बताएगा। The compiler uses the declaration, compiler इस डिक्लेरेशन को, इस स्टेटमेंट को, जो डिक्लेरेशन स्टेटमेंट होती है, यूज करता है क्या तय करने के लिए कि कितनी मेमोरी इस वेरिएबल को चाहिए। ये जो वेरिएबल है इसको कितनी मेमोरी जो है वो मैंने एलोकेट करवानी है या करनी है।
ठीक है जी। देखिए ना, आपने वेरिएबल अपने प्रोग्राम में ए बी सी जैसे हमने वेरिएबल रखे हुए हैं उस प्रोग्राम में जो हम प्रोग्राम यूज़ कर रहे हैं साथ साथ, तो अब ए तो ये नहीं है उसने पूरी रैम जो है वो आपकी आठ जी बी की रैम या चार जी बी की रैम या दो जी बी की रैम पूरी ऑक्यूपाई कर देनी है भाई, उसको कोई थोड़ी सी मेमोरी बाइट्स के अंदर कुछ मेमोरी मिलेगी ना, तो वो मेमोरी कितनी होगी वो कौन डिसाइड करेगा? तो हमारा कंपाइलर जो है वो इससे ये अंदाज़ा लगाएगा कि उसकी डाटा टाइप से, उसकी डिक्लेरेशन स्टेटमेंट से कि जो है वो वो उसको कितनी मेमोरी चाहिए। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ डाटा, मुख्तलिफ जो टाइप का जो डाटा है उसको मेमोरी के अंदर जो है वो डिफरेंट अमाउंट जो है वो चाहिए होती है। किसी को एक बाइट चाहिए, किसी को दो, किसी को चार, किसी को आठ बाइट चाहिए चाहिए होती है। <coughs> Sorry, required number of byte जो है वो एलोकेट कर दिए जाते हैं जब वेरिएबल डिक्लेयर होता है। जैसे ही वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, तो डिक्लेरेशन स्टेटमेंट जैसी चलती है तो जिस जिस वेरिएबल को जितने बाइट्स मेमोरी में चाहिए वो उसको एलोकेट या असाइन कर दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने एक वेरिएबल इंट रखा है, जैसे कि हमने उधर बात की अभी अपने प्रोग्राम में, तो इंट वेरिएबल मेमोरी में कितनी जगह लेगा? दो बाइट लेगा। जबकि अगर आपने कोई वेरिएबल करेक्टर जो है वो डिक्लेयर किया है तो वो मेमोरी में कितनी जगह लेगा? एक बाइट रैम के अंदर। तो आप ये सोच रहे होंगे अगर मैं मेमोरी के अंदर जो है वो दस हज़ार वेरिएबल अपने प्रोग्राम के अंदर दस हज़ार वेरिएबल डिक्लेयर कर दूं तो तो क्या होगा? ज़ाहिर बात है जैसे ही वो प्रोग्राम चलेगा तो वो दस हज़ार अगर आपने करेक्टर वेरिएबल हैं तो दस हज़ार बाइट्स आपके मेमोरी के अंदर जो है वो यूज़ होना शुरू हो जाएंगे। अगर वो इंटीजर हैं तो बीस हज़ार बाइट्स आपके मेमोरी के अंदर जो है वो इस प्रोग्राम के लिए बाउंड हो जाएंगे। तो ये भी आपने याद रखना है कि वेरिएबल्स हाँ हाँ के वेरिएबल आपने डिक्लेयर करते नहीं जाना। अगर यानी कि अपने प्रोग्राम में आपने ये ऑप्टिमाइज तरीके से वेरिएबल को यूज़ करना है, यानी अगर एक वेरिएबल से आप जो है वो मल्टीपल उससे काम ले सकते हैं तो आप उसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अगर एक वेरिएबल मल्टीपल पर्पज़ के लिए जो है यूज़ किया जा सकता है तो अपनी इंटेलिजेंट programming जब आप करते हैं या ऑप्टिमाइज programming करते हैं तो फिर आप इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं कि बस वेरिएबल ऊपर नीचे डिक्लेयर नहीं करते जाना हर चीज़ के लिए, तो ज़रूरत के वक्त ही आपने डिक्लेयर करना है, अदरवाइज़ ये आपकी इफेक्ट डायरेक्टली किसके ऊपर डालेगा? आपकी मेमोरी के ऊपर, जैसे ही वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा। जैसे ही वेरिएबल डिक्लेयर होता है, जब डिक्लेयर हो जाता है उसकी जो डाटा टाइप है फिर उसको चेंज नहीं किया जा सकता प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान, यानी कि इंट डाटा टाइप कौन सी, इंट या फ्लोट या करेक्टर, वो डाटा टाइप आगे एक पूरा सवाल आएगा। तो इन डाटा टाइप को वेरिएबल डिक्लेरेशन जब एक दफ़ा हो जाती है तो प्रोग्राम के दरमियान फिर इनको चेंज नहीं किया जा सकता। ऐसा नहीं किया जा सकता कि आपने वेरिएबल एक इंट लिया है तो बाद में आप उसको प्रोग्राम के दौरान ही फ्लोट कर दें, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ, उनकी वैल्यू जो है वो प्रोग्राम की, वेरिएबल का मतलब ही ये है कि उसकी जो है वैल्यू वेरी कर रही है, चेंज हो रही है, चेंज हो सकती है। तो आ, अगर इसको कंपेयर किया जाए कांस्टेंट के साथ जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान, जैसे हमने वो कांस्टेंट के लिए डिफाइन का प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव यूज़ किया था, पाई का हमने कांस्टेंट डिफाइन किया था अपने प्रोग्राम में। तो सिंटेक्स देख लें, बड़ा सिंपल सा है, आपने डाटा टाइप डिफाइन करनी है और आगे वेरिएबल का नाम लिखना है और आगे सेमीकोलन लगा देना है। जैसे ये एग्जाम्पल है हमारे पास।
तो पेपर में भी पहले आपने सिंटैक्स ऐसे लिखना है, जैसे मार्कर्स वायरस हेडिंग देके, और उसके बाद आपने ये ऐसे उसको इन जनरल फॉर्म में लिखना है सिंटैक्स को, ठीक है जी। और फिर आपने एग्जाम्पल ऐसे दे देनी है, ठीक है ना। हमारा हम प्रोग्राम में क्या यूज कर रहे हैं, हम प्रोग्राम में ये यूज कर रहे हैं int a semicolon, int b semicolon. तो हमारा जो वहाँ वेरिएबल है वो ए है और उसकी डाटा टाइप क्या है, इंट, इंटीजर। तो डाटा टाइप ये इंडिकेट किस चीज को करती है, इंडिकेट टाइप ऑफ डाटा, कि किस टाइप का डाटा इस वेरिएबल में स्टोर हो सकता है, that can be store in the variable. और वेरिएबल नेम तो जाहिर बात है वो मेमोरी लोकेशन का नाम है ना, जो अभी हमने ऊपर बात की है। तो ये नीचे भी कुछ एग्जाम्पल है, ये भी आप देख सकते हैं। तो ये सवाल हमारा शॉर्ट क्वेश्चन हो गया वेरिएबल डिक्लेरेशन। उसके बाद आगे हमारे पास एक बड़ा आसान सा और short question variable initialization. Time एक दफ़ा दोबारा देख लेते हैं जी। तो टाइम जो है वो हमारा हो चुका है, तो हम वेरिएबल इनिशियलाइजेशन को जो है वो आगे अगले सवाल के साथ difference between declaring and defining variable और वेरिएबल के रोल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है ये वाला, तो इसके साथ जो है वो देखेंगे। आज के लिए जो है वो इतना ही, ठीक है जी, यहाँ तक। तो आप इसको दोबारा से इस लेक्चर को सुनिएगा और इन कॉन्सेप्ट को जो है वो रिवाइज़ कीजिएगा। क्वेश्चन हो चैट बॉक्स में लिख दें, रिवाइज़ करने के बाद क्वेश्चन हो तो अगले लेक्चर में आप आते ही चैट बॉक्स में उसको लिख दीजिएगा। तो आज के लिए हमारा जो है वो लेक्चर जो है वो इतना ही होगा। लास्ट जो हमने लेक्चर लास्ट लास्ट जो हमने आखिरी जो बातें की हैं मैं उसको थोड़ा सा आपको बता देता हूँ यहाँ कि ये हमने वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं, ये है जी डाटा टाइप और ये हमने आगे वेरिएबल के नाम लिखे हैं, ठीक है जी। तो इसको ये है जी वेरिएबल डिक्लेरेशन स्टेटमेंट। ये कौन सी है, वेरिएबल डिक्लेरेशन स्टेटमेंट। ऐसे भी कर सकते हैं आप कि आप इनको लहदा लहदा भी कर सकते हैं, यानी आप इनको ऐसे भी कर सकते हैं, आप इनको लहदा लहदा भी डिफाइन कर सकते, डिक्लेयर कर सकते हैं। तो अब ये तीन वेरिएबल, ये वेरिएबल डिक्लेरेशन स्टेटमेंट होगी, एक ये वेरिएबल डिक्लेरेशन स्टेटमेंट, एक ये, एक ये। आप इन तीनों को इकट्ठा लिखना चाहें तो आप इनको इकट्ठा भी लिख सकते हैं, वो मैंने आपको बता दिया तो आप क्या लिखेंगे, A comma B comma C, ठीक हो गया। तो ऐसे भी, तो ये है वेरिएबल डिक्लेरेशन। तो एक दफा आपने ये वेरिएबल इंट लिख दिया ना, ए ए क्या है इंट, तो आप नीचे जाके यहां दोबारा ऐसे नहीं लिख सकते फ्लोट ए, यानी आपने उसकी डाटा टाइप ही चेंज कर दी प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन। पहले उसकी क्या थी, इंट थी, आपने क्या कर दी, फ्लोट कर दी, या आप उसको बाद में क्या कर देते हैं, करेक्टर कर देते हैं। तो प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान आप उसकी डाटा टाइप चेंज नहीं कर सकते। आप उसका नाम भी जाहिर बात है वो तो अंडरस्टूड है कि वो चेंज आप नहीं करेंगे, ठीक है जी। तो बाकी इसके ऊपर मजीद इंशाल्लाह जो है वो बात अगले लेक्चर के अंदर भी हमारी वो थोड़ी बहुत हो जाएगी, वो और कॉन्सेप्ट जो हमारा क्लियर हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।